नियम 377 के अधिन मामलों को सभा पटल पर रखने है तू माननिय सदसिगंड नियम 377 के अधिन मामलों को सभा पटल पर रखा जाएगा जिन सदसिगंड नियम 377 के अधिन मामलों को आज उठाने की अनुमती दी गई है और जो उन्हें सभा पटल पर रखने के इच्चुक हैं वे 20 मिनिट के भीतर मामले को पीट व्यक्तिगत रूप से सभा पटल पर भेजें केबल उन्ही मामलों को सभा पटल पर रखा माना जाएगा जिन के लिए मामले का पाठ निर्धारित समय के भीतर सभा पटल पर प्राप्त हो गया हो सेस को व्यक्तिगत रूप माना जाएगा बजट पर चर्चा मानने स्री चरण सिंग्स चन्नी जी माइक देश शिवा बर मोहे हैं शुब कर्मन ते कब हूँ ना डरूँ और सोज अब जाए लरूँ निचे कर अपनी जीत करूँ मानने चेर्मेंट मुझे लगता है कि जो ये सरकार वाले हैं दस सार राजगार के अग्जास्ट हो गए और अब इनके पास कोई आइडिया नहीं बचा है और कोई सिंसियर्टी भी नहीं है कितनी महत्नपूर्न चर्चा देश के बजट पे हो रही है और जब से चर्चा शुरू हुई है मैं देख रहा हूँ ना परदान मंत्री जी ना होम मिनिस्टर ना फाइनास मिनिस्टर आप उस तरफ देखो उस तरफ देखो वो खाली कुर्चियों को देखो ये खाली कुर्चियों को देखो ये खाली कुर्चियों को देखो ये उनको इंतियार कर रही है कि कहा है हमारा फाइनास मिनिस्टर ये सिंसेर्टी है इनकी मैड़ो ये सिंसेर्टी है कहां है इनके मेंबर, कहां है प्राइम मिनिस्टर, कहां है होम मिनिस्टर, कहां है हमारे विध्यमंत्री, जिन्हों ने बजट पेस्ट किया और उनको हमने बताना है कि बजट में क्या नहीं दिया अपने और क्या दिया, ये संसियटी है, देश पूछ रहा है, हमारे सब लोग पूछ रहे हैं, कि आपकी सरकार की संसियटी क्या है, मानिये चेर्मेन जी, मैं जब जीत कर आया, मैं जब जीत कर आया, सबसे पहले, मैंने मानिये श्री अम्बेदकर्द साहब की मूर्ती पे नमन करना चाहा, मैं वहां गया, तो वहां मूर्ती नहीं है, वहां से उठाकर पीशे कर दी गहीं, लेकिन यह लोग समझ ले, कि यह मूर्ती पीशे कर सकते हैं, अम्बेदकर्द साहब की, उनकी सोच पीशे नहीं कर सकते, यह उनकी सोच को मार नहीं सकते, और उनको इस सविधान जो उन्होंने दिया है उसको बदल नहीं सकते हैं लोगों ने बता दिया हैं इनको कि आप सविधान नहीं बदल सकते हैं पूरी मज़ारटी नहीं थे इसलिए इनको और इसलिए मैं ऐसा चाहूं राज में जहां मिले सब्यूक अन छोट बड़ो सब सम बसें रविदास रहे पर सन माननी है चेर्मेंट जी 22 तारीक को बजट पेश हुआ मुझे बड़ी खुशी थी कि बजट में जा रहे हैं पहली बार आया हूं सदन में जलंदर के लोगों का धन्यवाद है जिनोंने मुझे यहां खड़ा किया लिया कर उन भोटरों का धन्यवाद है मैं नए कपड़े डाल कर आया के बहुत कुछ मिलेगा आज देश में देखने को बताने को पंजाब में जाकर मैं और सारे MP हमारे प्रेस कांफरेंस करेंगे के देखो क्या क्या मिला नए कपड़े मेले जैसे आया मैं लेकिन यहां आकर यहां आकर खोदा पहाण लिकड़ा चुहा भी नहीं कुछ नहीं मिला हमें पूरा मत्रही मावाड़ा सलूप किया गया हमारे साथ फियर डिस्टिबिशन और फंड नहीं हुआ यह सरकार हर नागरिक को बराबर नहीं देख रही है चास्मा राजनीती वाला लगाया हुआ है राजनीत चास्मे से देखा गया है अपनी सरकार बचाने का फिकर है कुर्सी को पगड़े हुए है और यह बजट देश बचाने वाला नहीं है सिर्फ अपनी सरकार बचाने वाला पन्जाब में जो भाड़ आई इनको दिखी नहीं गरीब लोग जो मनरेगा में काम करते हैं जिनको कॉंग्रस की सरकार मनमोन सिंग जी सरकार ने गरंटी दिए ते 100 दिन की यह 100 से 101 भी नहीं कर सके 200 नहीं कर सके ये उनकी चारसो दिहाडी, उनका जो वेज है, वो बड़ा नहीं सके, गरीभ की कोई सुनवाई नहीं, इस बजट में पंजाब के लिए कुछ नहीं दिया गया, जलंदर इंडस्टिरी पंजाब की ढूब रही है, जलंदर में लेइदर इंडस्टिरी है, जलंदर में सपोर् गंता आ रहा है सडके खराब हैं रेलवेज अंडर बिज की बात नहीं की नशा अभी राजा पडिंग जी ने बेजा बोला नशा इतना फैल गया पंजाब में लेकिन सुनवाई कोई नहीं आदमपुर एरपोर्ट का इनोंने कहा था नाम पर माननी है परदान मंत्री जी ने क रहा था कि उसका नाम गुरू रविदाद जी के नाम से रखेंगे लेकिन आज तक नहीं मैं वो भी मांग करता हूं बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का जब चीरा तो एक कत्राइक खून नहीं निकला माननी है चेरमेंट जी 24-25 के जो बजट में एस्टीमेट दिये गए हैं उसमें 32 लाग करोड रुपे की आमदन दिखाई गई है और 48 लाग करोड रुपे का खर्चा दिखाया गया है 16 लाग करोड 16 लाग करोड का गटा है आमदन और खर्च में जिस गर का 16 लाग करोड का गटा होगा एक साल में उसकी बरवादी तैय है और ये बीजे पी वाड़े टैयक कर रहे हैं और मैं 14 लाग करोड इस साल करजा लेने की बात की गई है 14 लाग करोड अगर ऐसे हर साल करजा लेंगे देश कहा जाएगा आज देश में पनेंशल एमर्जेंसी वाले हालाद पैदा हो रहे हैं और बीजे पी ये हालाद पैदा करने के लिए जिम्मेवार है और ये कहते हैं कि जी हर रोज एमर्जेंसी की बात कहते हैं कि एमर्जेंसी लेकिन जो देश में आज अंडेकलेर्ड एमर्जेंसी है उसक क्या है एमर्जैंसि ये भी है कि एक मशहूर नौजवान जो एक मशहूर सिंगर था उसको गोलियों मार के मार दिया गया आज तक सिदू मुसेवळा उसके परवार को इंसाब नहीं मिला वो धरदर बढ़क रहे है ये भी एमरजेंसी ये भी एमरजेंसी है एमरजेंसी ये भी है के 20 लाग लोगों दोरा 20 लाग लोगों दोरा पंजाम में मेंबर पार्लिमेट चुना गया और वो एन्स से लगाकर अंदर रखा हुआ है freedom of speech उसकी constituency के लोगों की बात यहां नहीं रख पा रहे ये भी emergency है emergency ये भी है कि विपक्ष के ब्याक्तियों को केंद्री एजेंसियां कारवाई करने के लिए छोड़ दी जाती है उनको अंदर रखा जाता है ये भी emergency है emergency ये भी है कि हजारों किसान उनको खाले स्थानी कहा जाता है जब वो अपनी मांग रखते हैं अरे पंजाब कोई देश की दर्ती नहीं है पंजाब हमारे देश की दर्ती है हर्याना में नैशनल वाई उबे को पक्का जाम कर दिया है और किसान यहां तक नहीं आ पा रहे हैं, उनको मिला नहीं जा रहा, यह भी अमर्जनसी है, अमर्जनसी यह भी है, अरे, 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 फीलिंग ले लो, फीलिंग ले लो, गर्दारी का मूल्य मिला है आपको, इसकी फीलिंग ले लो, अच्छा लग रहा है, एमर्जेंसी ये भी है कि देश का एक राज्य मनिपुर पिछले डेड़ साल से जल रहा है और उसको अपने हाल पे छोड़ दिया गया है एमर्जेंसी ये भी है कि हाथ रस यूपी में एक डलित लड़की को आदी रात में जवरन अंतर्म संसकार किया गया एमर्जेंसी ये भी है कि मद्या परदेश में दलित ब्यक्ती को कि सिर पर मुपर पहशाब कर दिया गया एमर्जेंसी ये भी है कि अपनी इज़त के लिए धर ना दे रही महलाओं पहलवानों को परदर्शन में प्रॉपोगंडा बताया गया एमर्जेंसी ये भी है कि कोई पतरकार स्वाल करें तो उसको जेल में डाल दिया जाता है एमर्जेंसी ये भी है कि अपनी सिक्षा के लिए उतरे शात्रों को देश दरोही बताया गया एमर्जेंसी ये भी है किसे है एमर्जेंसी की बात कर रहे हैं सुन लो भी या सुन लो सुन लो माननी है चेर्मेंट जी मैं पंजाब के एक गरीब परवार से आता हूँ मैं जब पैदा हुआ तो मेरी पढ़ाई सारी सरकार ने की आज तक मैं यहां खड़ा हूँ तो ये कॉंगर्स सरकार की रिजर्वेशन पॉलसी और अम्बेद कर साथ का दिया हुआ सविधान और जो हमें स्कॉलर्शिप मिलता रहा कॉंगर्स पार्टी ने गरीबों को बच्चों को जो स्कॉलर्शिप दिया उससे पढ़कर मैंने पीएच डी तक की बढ़ाई की है और ये देन कॉंगर्स पार्टी की है और जब बीजेपी सरकार दोजर्व चौदा में आई सबसे पहले इनोंने जो सबसे बुरा काम किया वो किया स्कॉलर्शिप में जो के इंदर का 90% हिसा था उसको 60-40 की रिशो पे ले आए और दलीतों के पेट पे लाक मारी सरकार रहे और आज भी फस्ट कलास से लेकर एट कलास तक के स्कॉलर्शिप जो गरीब लोगों के बच्चों के मिलते थे वो बंद कर दिये गए है इस सरकार दौारा ये दलीतों के पेट पर लाक मार रहे हैं और मिन्याउटिके भी फस्ट कलास से एट कलास तक के स्कॉलर्शिप एस सरकार के दौारा बंद कर देंगे हैं बीजे जब ये सरकार बनी दोजार चौदा में तो परधान मंत्री जी ने दो माप दंड देश के सामने देश की एकौनमी को देखने के लिए रखे एक रखा डॉलर की कीमत दूसरा रखा पट्रॉल और डीजल की कीमत और मैं आपको माननी है चेरमेंट जी ये बताना चाहता हूँ कि पिछले दस साल में डॉलर की कीमत पच्चीस रुपए बढ़ गई है दस साल में और हमारे माननी है परधान मंतरी मर्मौर सिंग जी और कॉंग्रस की सरकार में ये सिर्फ तेरा रखे बढ़ी थी डवल बढ़ी है इस सरकार में और मोदी जी उस समय बोले थे क्या कारण है कि देश का रुपया पतला होता जा रहा है ये जवाब देना होगा आपको देश जवाब मांग रहा है समझ नहीं आ रहा है वर्धान मंत्री जी गिर रहे है या रुपया गिर रहा है कभी कभी तो लगता है कि रुपए की और सरकार के वीज कमपीटिशन चल रहा है कि सरकार ज़्यादा गिर रही है यह रुपएया ज़्यादा गिर रहा है और मोदी जी ने कहा था, जिस देश का अरपया कमजोर होता है, उस देश की सरकार को मजोर होती है, उस देश का परदान मंतरी कमजोर होता है मैं आज, मैं आज कहता हूँ, कि आज देश का अरपया कमजोर हो रहा है, आज देश की अगया कमजोर हो रही है, क्या देश का अरपया कमजोर हो रहा है, या परदान मंतरी जी कमजोर हो गई है, या देश की सरकार कमजोर हो रही है दूसरा पेट्रॉल की कीमते इन्हों ने कहा परदान मंत्री जी ने दोहजार चोदा में के पेट्रॉल की कीमते बढ़ रही हैं और मनमून सिंग जी को कोई फरक नहीं पढ़ रहा देश डूब रहा है तो पिछले 10 सालों में पेट्रॉल की कीमते 23 रुपे बढ़ गई है। करूड औयल की केमत 20 डालर प्रती बैरल कम हो गई है। तो मैं पूशना चाहते हूँ कि ये बट्रोल बड़ रहा है या आपकी कॉंपनियों कि आपके आमिदियों की आमदन बढ़ रही है क्या बढ़ा रहे हो किस तो दे रहे हो देश का पैसा कहा जा रहा है पैसा गरीब लूता जा रहा है मानिया चेरमेंट जी आप गाड़ी फूल करोने जाओं पचास लीटर तेल डलवाओं दो हजार प्या सरकार को चला जाता है चार पे प्रती किलो मीटर हर व्यक्ति देश का गरीब सरकार को देता है चलने का एक किलो मीटर चलो चार पे सरकार को गए और सरकार चौदा लाग करोड के गाटे में बैठी है और फिर ये कहते हैं जी बजट में बहुत कुछ मिला मैं एक एरपोर्ट पे गया मानिया चेर्में जी तो मुझे एक आदमी आया उसने बुलदस्ता दिया मेरा स्वागत किया अबिनंदन है आपका मैंने कहा बैया आप कौन हो मेरा बिनंदन क्यों कर रहे बोले जी हम अडानी जी की तरब से आपका स्वागत कर रहे मैंने कहा बैया आप मेरा स्वागत क्यों कर रहे हो बोले जी अब ये एरपूर्ट हमारा है अब हम हम ही इसके मालिक हैं प्चास साल के लिए हमने ले लिया है तो मैंने कहा यार चलो ठीक है आपने ले लिया आपका दन्यावाद मैं जहाज में चला गया जहाज में गया बहाँ फिर मुझे बुक्टे मिला वो कहते हैं जी आपका स्वागत है हम कॉम्पनी की तरफ से कर रहें मैंने कहा यार इंडि चाहता हूँ कि क्या क्या बेचोगे कितना बेचोगे देश को मैं साथ एयरपोर्ट पे गया जिन में लखनवू एमनाबाद मैंगलूर जैपुर गौाटी तुरिंद्रम मवई के साथ के साथ एयरपोर्ट अडानी जी की है पचास साल के लिए उनको दे दिये गए हैं उनका जो पुतर है उसकी साथी में गिफ्ट कार दिये गए हैं और हजारों क्रोड रपे शाथी में लगा है मेरे लड़के की साथी गुर्दवारा में हुई मान्या चेरमेंट जी मेरे लड़के की शाथी गुर्दवारे में हुई आज तक पुलीस पूछ रही है कि लंगर में क्या क्या पका था डाल कितने लगी थी और जो लंगर बनाने वाला उसको कितने पैसे दिये गए आज तक दो साल से पुलीस पूछ रही है मुझे और इस शादी में हजारों क्रोड पे अलगा है और परदान जी बुके लेकर जा रहे है परदान मंत्री जी और उनका स्वागत कर रहे है गरीब को लूटा जा रहा है गरीब के पास खाने के लिए पैसा नहीं है और परदान मंत्री जी वहां बुके लेकर हजारों करोड की शादी में जा रहे है कोई बात नहीं क्या क्या बेचोगे सारे एरपोर्ट जहाज बेच दिये आप देश की संपती के कस्टोडियन हो मालिक नहीं हो आप इसको बेचने की गल्ती मत करो देश बरबाद करने की मत करो आप अपने आपको स्टेट्समेन बोलते हो आप अपने आपको देश के बहुत बड़े खैर खुआ पोलते हो और देश को बेच रहे हो गरीब आदमी कहा जाएगा एक दिन परधान सेवक जो हार्ट समझ कर पहना था गला अपना सजाने को वो नाग बन कर बैठे हैं गला काट खाने को माननी है चेरमेंट जी इस्ट इंडिया कमपनी आई उन्होंने पहले बपार पे कबज़ा किया इस्ट इंडिया कमपनी ने और बपार के माद्यम से देश की सता पे कबज़ा कर लिया इनमें और अंग्रेचों में कोई फर्क नहीं सिर्फ कलर का फर्क है ये भी पहले सता में काबज हुए और फिर सता के मादियम से आज ये देश की राज़ी के मादियम से पूरे देश के बपार पे अपने आदियों का अपजा करा रहे हैं मैं बस एक बात करके एक बात करके बोली बोली मानिये चेर्मेंट जी कोई बात नहीं बैठ जाओ जी बैठ जाओ बैठ जाओ बिट्टू जी आपके पिता जी शिहीद हुए थे लेकिन मैं आपको कह दिन वो उस दिन नहीं मरे थे वो उस दिन मरे जिस दिन आपने कांगर उसको छोड़ा आज देश राहूल गांदी जी की तरफ देख रहा है मैं आगरा कर रही हूं मानने चेर्मेंट जी आप ओम से बिखे कर रहे हैं उनको बोलो बैठ उनकर घाओ प्रवांध से नहीं के मुझे करने करते रहें और ये इस चन्नी की ये अपनी जैदाद पूछे इनको ये आप गरीबी की बात कर रहे हैं अगर सारे पंजाब से सबसे अमीर आदमी ये ना हो पर सबसे क्रफ्ट ना हो मैं अपना नाम बदल दूँगा हजारों करोड का मालिक ये एक चन्नी है और ये गोरा किसको कह रहे है सोनिया गांदी जी वो कहां के है ये पहले बताएं वह सोनिया गांदी जी कहां के है ये सक्षे मीटू में ये सारे केसों में ये सक्षे क्रंडी है मानने ये सदस अपनी बात कम्प्लिट करें मानने ये चेर्मेन जी आपका देनया बात बैठो राजा बोलूगा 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 उसको पठाओ उसको पठाओ आपने आद भी बिठाओ माननिया चेर्मेंट जी, मैं लास्ट बात करके बैठ जाना है और मैं सिर्फ ये बात करना चाहता हूँ कि आज अरे सुनो बाई आज मैं माननिया चेर्मेंट जी मैं माननिया सदसे से आगरा कर रही हूँ अब सब अपने अपने इस्तान पर बैठे सभा की कारवाही दो बजे तक इस्तगित की जाती है